Hello friends, welcome back to mystery revealed. आज हम बात करेंगे दुनिया के सबसे अमीर टेंपल की, जो है केरल का पद्मनाभस्वामी मंदिर। इस मंदिर के नीचे जो तहखाना है उसमें छह कमरे हैं। जब उन कमरों में से पहले पांच कमरों को खोला गया तो रिकॉर्ड के अनुसार उनमें एक लाख छियासठ हजार तीस करोड़ सत्तर लाख का खजाना मिला था। लेकिन अभी भी इस मंदिर का आखिरी दरवाजा यानी छठा दरवाजा खुलना बाकी है, जिसमें पहले पांचों कमरों से भी ज्यादा खजाना छिपा है। ये सारी बातें शायद आप सभी लोग जानते ही होंगे, तो फिर इस वीडियो में आपको नया क्या देखने को मिलेगा? आज के इस वीडियो में मैं आपको छठे दरवाजे से जुड़ी एक ऐसी घटना बताऊंगा जो सबसे बड़ा कारण है कि सुप्रीम कोर्ट 10 साल से इस दरवाजे को खोलने की इजाजत नहीं दे रहा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। केरल के तिरुवनंतपुरम में मौजूद पद्मनाभस्वामी मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है। इस मंदिर के गर्भगृह में भगवान विष्णु की शेषनाग के ऊपर सवार एक विशाल मूर्ति है, जिसे देखने के लिए हर रोज हजारों की तादाद में लोग यहाँ आते हैं। इस मंदिर में माता लक्ष्मी की भी एक मूर्ति है, जिसे देखकर मन में यह सवाल आता है कि इस मंदिर में लक्ष्मी माता का होना और इसके तहखाने में अपार संपत्ति का मिलना क्या सिर्फ एक इत्तेफाक है? और शेषनाग पर सवार भगवान विष्णु की मूर्ति का इस मंदिर में होना भी महज एक इत्तेफाक नहीं है। इसके तहखाने में जो कमरे हैं उसके अंदर कुछ ऐसा मौजूद है जिसका अनुभव 1908 में कुछ लोगों ने लिया था, जिसके बारे में हम आपको थोड़ी ही देर में बताएंगे। इस मंदिर को त्रावणकोर के राजाओं ने बनवाया था। 1750 में इसी राज परिवार के एक राजा मार्तंड वर्मा ने अपनी सारी धन दौलत इस मंदिर को दान कर दी थी। जब से इस मंदिर का निर्माण हुआ था तब से ही यह मंदिर त्रावणकोर के राजाओं के ही देखरेख में था। लेकिन 1991 में कुछ ऐसा हुआ कि इस मंदिर के साथ एक नई कहानी शुरू हुई। 20 जुलाई 1991 को त्रावणकोर के आखिरी महाराजा चित्रा तिरुनल राम वर्मा की मौत हो गई और उनके बाद ऐसा कोई नहीं था जो इस मंदिर का वारसदार बन सके। इसीलिए केरल सरकार ने यह निर्णय लिया कि उनके छोटे भाई उत्राटम तिरुनाल मार्तंड वर्मा को इस मंदिर के देखरेख की और उसमें मौजूद खजाने की जिम्मेदारी सौंपी जाए। मंदिर में खजाना था, ये बात पूरे केरल को पता थी, लेकिन आज तक शाही परिवार ने खजाने को लेकर अपना दावा नहीं किया था, इसीलिए उस खजाने के बारे में चर्चा नहीं थी। लेकिन जैसे ही उनके भाई को इस मंदिर की जिम्मेदारी दी गई, उन्होंने इस मंदिर के खजाने पर अपना दावा ठोक दिया। ये सुनकर केरल के कुछ लोग कोर्ट पहुंच गए और सरकार से अपील की कि मंदिर में मौजूद जो कुछ भी है उस पर किसी का व्यक्तिगत दावा नहीं हो सकता। केरल हाईकोर्ट ने फैसला भक्तों के पक्ष में दिया और राजा के भाई को मंदिर से बेदखल कर दिया गया और कहा कि यह जरूरी नहीं कि राजा के भाई के पास ही इस मंदिर की जिम्मेदारी जानी चाहिए। कोर्ट ने तत्काल एक ट्रस्ट की स्थापना के आदेश दिए और उसके जरिए मंदिर की जिम्मेदारी लेने को कहा। लेकिन हाई कोर्ट के इस फैसले को राजा के भाई ने सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी और युक्तिवाद दिया कि इस मंदिर के तहखाने में काफी ज्यादा मात्रा में खजाना छिपा है और इसीलिए अगर ट्रस्ट के हाथ में इसकी कमान चली गई तो खजाने की चोरी होने का खतरा बढ़ सकता है।
इस पर 2011 में सुप्रीम कोर्ट ने यह तय किया कि आखिर इस मंदिर के नीचे तहखाने में है क्या, अगर खजाना है तो कितना है। इसकी पड़ताल करने के लिए उन तहखानों को खोलने के आदेश दिए और फिर उन छह कमरों के छह दरवाजों को खोलने का आदेश जारी हुआ। उन छह दरवाजों में से पांच दरवाजे खोले गए, A, C, D, E, F. B vault खुलना अभी बाकी था क्योंकि उसे खोलने में दिक्कतें आ रही थी और वैसे भी सरकार और मंदिर के लोग पहले पांच कमरों में से मिले खजाने से इतने चौंक गए थे, उससे मिले खजाने की गिनती करने में ही सरकार के पसीने छूट गए। इन पांच कमरों में से ढेर सारा खजाना मिला। जब सरकार की देखरेख में उस खजाने की गिनती हुई तो पता चला कि उसका मूल्य करीब एक लाख छियासठ हजार तीस करोड़ सत्तर लाख था। लेकिन अभी तक सरकार को जितना खजाना मिला था उससे भी कई ज्यादा खजाना उस छठे दरवाजे के अंदर था, जिसे खोलने में दिक्कतें आ रही थी। जब सरकार की देखरेख में उस दरवाजे को खोलने की पहली कोशिश हुई तो देखा गया कि सिर्फ उस अकेले दरवाजे पर सांप के निशान बनाए गए थे। और जैसे ही उस दरवाजे को खोलने की कोशिश शुरू हुई, वहां मौजूद सारे लोगों को थोड़ा अजीब महसूस होने लगा। उस दरवाजे को खोलने में परेशानी होने लगी। कुछ लोगों ने यह भी कहा कि साधारण तरीके से इस दरवाजे को खोला नहीं जा सकता, मंत्रोच्चारण करने से ही इसे खोलना मुमकिन हो पाएगा। उन्होंने ये सारे रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश की तो सुप्रीम कोर्ट ने उस पर यह आदेश दिया कि फिलहाल इस दरवाजे को बंद रहने दिया जाए। उस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला भी दिया कि मंदिर के खजाने की देखभाल शाही परिवार के लोग यानी उनके भाई ही करेंगे। छठा दरवाजा अभी भी बंद ही था क्योंकि भूतकाल में इसे खोलने के जो असफल प्रयास हुए थे उसके बारे में सभी को पता था कि इसे खोलने वाले लोगों पर क्या बीती थी। एमिली गिलक्रिस्ट हैच नाम की एक लेखिका ने अपनी किताब Travancore a guided book for the visitor में 1908 के उस किस्से के बारे में बताया था जब इस मंदिर के तहखाने को खोलने की कोशिश हुई थी। उसने लिखा था कि जब राज्य सरकार को पैसे की जरूरत पड़ी थी तब सरकार ने यहाँ के तहखानों को खोलने का निर्णय लिया था और उसके अनुसार जब कुछ लोग नीचे दरवाजे को खोलने के लिए पहुंचे और जैसे ही उन्होंने थोड़ा दरवाजा खोला तो अंदर उन्हें कई सिर वाले कोबरा दिखे थे। ये देखकर वो सारे लोग जान बचाकर वहां से भाग गए। उन लोगों ने यह भी बताया कि दरवाजा खोलते ही उन्हें अजीबोगरीब आवाजें भी आने लगी थी। और सबसे हैरानी की बात यह थी कि जो लोग दरवाजा खोलने पहुंचे थे उन सारे लोगों की कुछ ही दिनों के अंदर मौत हो गई। एक और बात, टीपी सुंदरराजन नाम के जिस पूर्व पुलिस अधिकारी ने इस तहखाने को खोलने की पिटीशन फाइल की थी, उसकी भी 2012 में मौत हो गई। उसी वक्त जब यह सारा मामला कोर्ट में चल रहा था। जिस दिन इस छठवें दरवाजे को खोलने के फैसले का निर्णय आने वाला था, उस दिन यहाँ के भक्तों ने पूजा पाठ करना शुरू किया था, क्योंकि उनके अनुसार इस दरवाजे को खोलने के बाद केरल में प्रलय आएगा।
क्योंकि कुछ लोगों का मानना है कि उन तहखाने में जाते ही बड़े ही जोर से समुंदर के तेज लहरों की आवाज सुनाई देती है और उस छठे तहखाने से निकलती गुफाएं अरब सागर से मिलती है। इसीलिए अगर उस तहखाने को खोला गया तो पूरे केरल में बाढ़ आ जाएगी। तो इस तरह से इस तहखाने से जुड़ी कुछ ऐसी घटनाएं हैं, कुछ मौतें हैं जो इस दरवाजे को ना खोलने की ओर ही इशारा करती है और ये इशारा सरकार और सुप्रीम कोर्ट को समझ आ चुका है। इसीलिए इस दरवाजे को खोलने का निर्णय सुप्रीम कोर्ट ने नहीं लिया और शायद भविष्य में भी कभी नहीं लेगी। आपको क्या लगता है, ये दरवाजा खुलना चाहिए या नहीं? नीचे कमेंट करके जरूर बताइए और एपिसोड अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर करें। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में। धन्यवाद।